हे Hello guys kaise ho आप लोग? इस वीडियो में हम लोग समझेंगे paragraph tag के बारे में। paragraph tag क्या होती है और इसका web page में क्या यूज है और इसके एट्रीब्यूट को भी समझेंगे। सो अपन न्यू फाइल बनाते हैं एंड नाम देते हैं paragraph dot H T M L. H T M L five के बेसिक सिंटेक्स को ऐड करते हैं। ओके ग्रेट। अभी हमारे पास बॉडी टैग है जिसके अंदर हम स्क्रिप्टिंग करने वाले हैं। सो सबसे पहले समझते हैं paragraph tag होता क्या है। जैसे आप विकीपीडिया के पेज को देख सकते हो, ये हेडिंग टैग से विकीपीडिया यहाँ पे ऐड किया गया है एंड यहाँ पर आप जो देख रहे हो इसे बोलते हैं पैराग्राफ। सो एक पैराग्राफ ये है एंड दूसरा पैराग्राफ ये है एंड थर्ड वन ये है। सेम उसी तरीके से न्यूपीडिया को हेडिंग टैग की हेल्प से ऐड किया गया है एंड paragraph tag का यूज करके ये पैराग्राफ को ऐड किया गया है। ओके, सो पैराग्राफ का बेसिक सिंटैक्स समझते हैं। So basically paragraph P tag होता है and as you already know guys, किसी भी टैग को पहले ओपन करते हैं एंड फिर क्लोज करते हैं। सो पैराग्राफ कुछ इस तरीके से दिखता है। सो अपन इसके अंदर कुछ भी ऐड कर लेते हैं। ओके, इसे रन करते हैं ब्राउजर पे। तो आप देख सकते हो यहाँ पे हमने एक लाइन को ऐड कर लिया है paragraph tag की हेल्प से। सो मैंने पहले के वीडियो में हेडिंग टैग को डिस्कस कर चुका हूँ। सो मैं यहाँ पे हेडिंग टैग को यूज करने जा रहा हूँ। सो मैंने यहाँ पे हेडिंग टैग को ऐड किया। ओके, हेडिंग टैग के लिए मैं यहाँ से ये कॉपी कर रहा हूँ एंड यहाँ पे पेस्ट करते हैं एंड ये पैराग्राफ को यहाँ से कॉपी करते हैं एंड ये पैराग्राफ के अंदर पेस्ट करते हैं। ओके, अभी इसे सेव करते हैं एंड आप आउटपुट देख सकते हो। सो आप यहाँ पे देख सकते हो हेडिंग टैग से मैंने ये ऐड किया। सो हेडिंग टैग की हेल्प से मैंने रिव्यू ऑफ चेंज टेक्स्ट को ऐड किया एंड पैराग्राफ से मैंने ये टेक्स्ट को ऐड किया, जैसा कि आप विकीपीडिया पे देख सकते हो। सो आप यहाँ पे देख सकते हो रिव्यू थोड़ा सा छोटा दिख रहा है यहाँ पे। बेसिकली वहाँ पे उन्होंने एच फोर टैग का या फिर एच थ्री टैग का यूज किया है। सो अपन यहाँ पे एच थ्री टैग यूज करते हैं एंड इसे सेव करते हैं। ओके परफेक्ट गाइज, आप यहाँ पे आउटपुट देख सकते हो। इसे बोलते हैं हेडिंग टैग एंड इसे बोलते हैं paragraph tag. So I hope guys आपको अंडरस्टैंडिंग हो गई होगी कि paragraph tag का यूज किस लिए करते हैं एंड कहाँ पे करते हैं। सो पैराग्राफ हमेशा न्यू लाइन से स्टार्ट होती है, यहाँ पे हमें बी आर टैग का यूज नहीं करना होता है। सो अपन नेक्स्ट paragraph tag लेते हैं एंड इसे सेव करते हैं एंड आप यहाँ पे आउटपुट देख सकते हो। अभी मैं इसके अभी मैं यहाँ पे global attribute that is align attribute, so attribute का यूज करने जा रहा हूँ। ओके, आप यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे मैंने अलाइन एट्रीब्यूट का यूज किया एंड वैल्यू दिया राइट एंड मैं इसे सेव करता हूँ, आप आउटपुट देख सकते हो। सो मैंने वैल्यू दिया राइट, जिसकी वजह से ये पैराग्राफ इधर शो होने लग गया है। सो मैं यहाँ पे वैल्यू दे सकता हूँ सेंटर एंड आप आउटपुट देख सकते हो एंड लेफ्ट वैल्यू देकर मैं इसे लेफ्ट में कर सकता हूँ। एंड हमने पहले वीडियो में सीखा था एंड हम लोगों ने पिछले वीडियो में टेक्स्ट फॉर्मेटिंग टैग को समझे थे। सो अपन यहाँ पे यूज करने वाले हैं। सो विकीपीडिया को मुझे बोल्ड करनी है तो मैं यहाँ पे बी टैग का यूज करूंगा एंड इसे सेव करते हैं। सो आप यहाँ पे देख सकते हो विकीपीडिया यहाँ पे बोल्ड हो गया। सेम उसी तरीके से मुझे ये लाइन को अगर इटैलिक करना है सो मैं यहाँ पे आई टैग को लेता हूँ एंड इसके अंदर ये पेस्ट कर देता हूँ एंड इसे हम सेव करते हैं। सो आप देख सकते हो ये लाइन यहाँ पे इटैलिक हो गया। सेम उसी तरीके से डिलीट टैग का यूज करके हम यहाँ पे टेक्स्ट को डिलीट कर सकते हैं। मैं बॉडी की कलर को चेंज करने जा रहा हूँ, इसके लिए हम एट्रीब्यूट को यूज करेंगे बीजी कलर एंड वैल्यू देते हैं पिंक। ओके, आप आउटपुट देख सकते हो बैकग्राउंड कलर चेंज हो गया। अगर हम यहाँ पे दूसरा कलर लेते हैं सो आप यहाँ पे देख सकते हो आउटपुट हमारा बैकग्राउंड कलर चेंज हो गया। Okay, so I hope guys आपको paragraph tag अच्छे से समझ में आया होगा एंड इसका यूज web page में किस लिए करते हैं। एंड इसके एक ही एट्रीब्यूट है जो कि अलाइन एट्रीब्यूट है, जिसका यूज मैंने बता दिया आपको। एंड टेक्स्ट का कलर चेंज करना, टेक्स्ट की बहुत सारे फॉर्मेटिंग होती है, पोजीशन को चेंज करना, ये सारा कुछ css की हेल्प से हम बहुत कुछ कर सकते हैं इसमें। बेसिकली ये css का ट्यूटोरियल नहीं है, इसलिए मैं css ऐड नहीं कर रहा हूँ, बिकॉज बिगिनर्स को सिर्फ html समझना होता है। एंड जब आप एक बार html समझ जाते हो फिर css में कोई भी कंफ्यूजन नहीं रहती है। सो, मेरा ओपिनियन है कि पहले आप html को अच्छे से सीखो एंड सारे एट्रीब्यूट एंड सारे टैग को यूज करना सीख जाओ, उसके बाद आप css की हेल्प से आप एक अच्छा वेब डिजाइन कर सकते हो। और गाइस इस वीडियो में इतना ही रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.